दोस्तों, टाइटल और थंबनेल में आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आज जो है कौन से टॉपिक पर बात करने वाला हूं। जी हाँ दोस्तों, आज जो है आप लोगों को CIBIL किस तरीके से बढ़ाना है वो टॉपिक जो है आज डिस्कस करने वाला हूं और एक GOOD NEWS जो है आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो एंड तक देखिए, तभी आप लोगों को पता चलेगा क्या है वो GOOD NEWS या फिर क्या है वो न्यूज़ जो कि आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। गुड है या फिर बैड है वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो वीडियो जो है बिना स्किप किए पूरा देखिए, तभी आप लोगों को पता चलेगा। दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब बटन को प्रेस नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आने वाले सभी अपडेट्स आप लोगों को नोटिफिकेशन में मिल जाए। दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो प्ले करते हुए मुझे एक वीडियो देखा कि आप लोगों को अगर CIBIL सही करना है तो मुझे कांटेक्ट करें, मैं आप लोगों का CIBIL जो है सही कर दूंगा। ये मैं नहीं कर रहा हूं, मेरे वीडियोस पे ही प्ले हो रहा है या फिर दूसरे वीडियोस पे प्ले हो रहा है कि आप लोगों का CIBIL जो है वो बढ़ा सकता है कोई थर्ड पार्टी एजेंसी। तो यहाँ पे आप लोगों को जो है, आप लोग बहुत सारे लोग देख भी सकते हो, बहुत सारे लोग इसमें फंस फंस भी गए होंगे। इसलिए इस वीडियो के थ्रू आप लोगों के साथ जो है इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा क्या है वो आ, मतलब आप लोगों को जो भी वीडियोस देखने को मिलता है, या फिर एक कमेंट भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। आप लोग जैसे देख सकते हो मेरे एक वीडियोस पे ही कमेंट आया था कि अगर आप down CIBIL को बढ़ाना चाहते हो तो आप लोग जो है मुझे कांटेक्ट करो, with in very low cost में आप लोगों का CIBIL जो है वो बढ़ा देगा। तो ये चीज़ जो है आप लोगों को देखने को बहुत बार मिला होगा। आप लोग जो है मन के अंदर ये भी सोच रहे होंगे कि अगर मैं ये थोड़ा सा पैसा अगर दे देता हूँ तो मेरा CIBIL सही कर देगा ये लोग और मैं आगे लोन भी ले सकता हूँ, बहुत बढ़िया चीज़ है ये। तो दोस्तों, आप लोगों के लिए ये एक एवर वीडियो है। दोस्तों, यहाँ पे कोई भी GOOD NEWS नहीं है आप लोगों के लिए। बस आप लोगों को एक चीज़ बताना है कि ये सब चीज़ें जो भी थर्ड पार्टी एजेंसीज अभी के टाइम में आ रहे हैं, जैसे कि सेटलमेंट करना, CIBIL जो है वो बढ़ा देना, ये सब चीज़ें जो है टोटली फेक है। आप लोगों को पता है कि जो भी CIBIL रिपोर्ट करता है वो एनबीएफसी करता है या फिर बैंक करता है डायरेक्टली CIBIL को। अगर आप रिपेमेंट करने में देरी करते हो तो वहाँ पे डायरेक्ट एनबीएफसी ही वहाँ पे रिपोर्ट करता है और डायरेक्ट एनबीएफसी जो लाइसेंस्ड है RBI से, सिर्फ वही लोग जो है CIBIL पे इफेक्ट करा सकता है, वहाँ पे रिपोर्ट जो है डाल सकते हैं। अब मानो आप लोगों का CIBIL down हो गया है, कोई थर्ड पार्टी आके आप लोगों का जो भी बैंक से जो भी CIBIL है वहां पे बोलेगा कि मैं वहां पे जाके मैं आप लोगों का CIBIL जो है सही कर दूंगा, सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ रुपये या फिर हज़ार रुपये देके। भाई ऐसा होता नहीं है। आप लोगों को जो है ये जानना बहुत ज़रूरी है। आप लोगों के साथ जो है ये स्कैम हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बंदे हैं जो कि देख रहे हैं भाई अभी के टाइम में ये लोन का जो चक्कर है ये बहुत ज़्यादा जो है बड़ा हो गया है ऑल ओवर इंडिया में जो कि ये स्प्रेड है। तो इन लोगों का टारगेट है भाई थोड़ा पैसा जो है इन लोगों से बेवकूफ़ी, थोड़ा सा बेवकूफ़ बना देते हैं और जो है पैसा ऐंठ लेते हैं इन लोगों से। क्या पता है इन लोगों को, थोड़ा थोड़ा ही ना पता है। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे हूँ आप लोगों को बचाने के लिए, आप लोगों को हर तरह की जो है स्कैम से बचाने के लिए मैं यहाँ पे हूँ। लोन रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन, हर तरह की जो है इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि सब्सक्राइब बटन को जरूर प्रेस करिएगा। दोस्तों दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को छोटा सा ही बताऊंगा चीज़ कि ये एक स्कैम है, आप लोगों को इसमें इसके जाल में फंसना नहीं है। बहुत सारे आप लोगों को देखने को मिलेगा वीडियोस में, वेबसाइट में कि आपका CIBIL जो है बढ़ा देगा आठ सौ रुपये, हज़ार रुपये, पंद्रह सौ रुपये, ठीक है, वो देने के बाद आपका CIBIL बढ़ जाएगा। लेकिन ऐसा होता नहीं है। जो CIBIL डिपार्टमेंट है, मैंने खुद उनसे बात किया था कि कोई अदर ऑप्शन है, तो वहाँ पे एक ही चीज़ बताया कि कोई भी ऑप्शन नहीं है। अगर आप लोन क्लोज करते हो, अगर एनबीएफसी वहाँ पे रिपोर्ट करेगा कि आपका लोन क्लोज हो गया है, तभी आपका लोन वहाँ पे क्लोज होगा, तभी जो है CIBIL जो है वहाँ पे बढ़ेगा। कोई भी थर्ड पार्टी वहाँ पे इंक्लूड करता नहीं है। तो दोस्तों आप लोगों को मैं यही चीज़ बताऊंगा कि आप लोगों को जो है ये सब चीज़ों से दूर रहना है, क्योंकि कोई भी शॉर्टकट यहाँ पे अप्लाई होगा नहीं, चाहे वो सेटलमेंट हो, चाहे आपका CIBIL जो है गिर गया है वो आपको बढ़ाना है। CIBIL बढ़ाने के लिए भी प्रोसेस है, आप लोग बढ़ा सकते हो, लेकिन ये शॉर्टकट प्रोसेस जो है ये अप्लाई करना नहीं है, आप लोगों का पैसा जो है वो नुकसान होगा। हज़ार रुपये या फिर पाँच सौ रुपये आपके लिए छोटा हो सकता है, लेकिन दोस्तों उन लोगों के लिए वो अगर पाँच हज़ार लोगों तक पहुंच गया है तो पाँच सौ रुपये या फिर हज़ार रुपये मान सकते हो आप कितना अमाउंट वो कमा लेगा। पाँच लाख रुपए तक जो है वो लोग कमा सकता है आप लोगों को बेवकूफ़ बना के, बिना कुछ किए भी। आप लोगों को जो है बेवकूफ़ बनाएगा, बोलेगा कि मैं CIBIL बढ़ा दूंगा, अब ये डिटेल्स दीजिए, आप लोगों को लगेगा हाँ ये कर देगा, CIBIL बढ़ा देगा मेरा, आप लोग दे दोगे पैसा, अब उनसे कॉन्टैक्ट भी नहीं कर पाओगे। तो ये सब चीज़ों से आप लोग दूर रहिए, बहुत बड़ा स्कैम चल रहा है अभी के टाइम में, ठीक है। इंटरनेट के थ्रू जितना अच्छा चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलता है उतना खराब भी होता है। तो इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है कि ये सब चीज़ों से ना पड़े। CIBIL अगर बढ़ाना है तो आप लोग ये चीज़ कर सकते हो कि अगर आप लोगों को CIBIL बढ़ाना है, सच में ही बढ़ाना है, तो आप लोगों को सबसे पहले क्या करना होगा पता है? आप लोगों का जो भी लोन का ड्यूज़ है वो क्लियर करना होगा, क्योंकि लोन का जो भी ड्यूज़ है वो CIBIL में इफेक्ट करता रहेगा, और अगर आप बढ़ाते भी जाओगे तो वो ड्यूज़ जो है आपका CIBIL में इफेक्ट करेगा, बार बार हिट करेगा बार बार, और आपका CIBIL down करा देगा। तो सबसे पहले जो है आपका CIBIL में ये शो करना होगा कि आपका लोन जो है वो क्लोज हो चुका है, उसके लिए आपका लोन सारा कुछ जो है क्लोज करना होगा। क्लोज करने के बाद CIBIL में जो है वो आप लोगों का रिपोर्ट डालेगा, क्लोज हो गया अकाउंट। उसके बाद आपको क्या करना है, मानो कि आपका CIBIL गिर गया है, अब कोई तो लोन देगा नहीं, लेकिन दोस्तों एक ऐसा चीज़ है जो कि आप लोग लेके CIBIL बढ़ा सकते हो। उससे क्या है कि एसी, फ्रीज, वॉशिंग मशीन, ये सब चीज़ें जो है ये CIBIL देखता नहीं है आप लोगों का, ठीक है। अगर आपका बैंक स्टेटमेंट थोड़ा बहुत सही है तो वो उससे चला देगा और आपका लोन जो है वो सैंक्शन कर देगा। आप उसका टाइमली चुकाने का कोशिश करिए, तो इससे क्या होगा, धीरे धीरे आपका CIBIL जो है इंप्रूव हो जाएगा। टाइम लगेगा थोड़ा, शॉर्टकट में कुछ नहीं होने वाला दोस्तों। शॉर्ट में शॉर्टकट में आज के टाइम में कुछ होता नहीं है। जो भी चीज़ें शॉर्टकट के प्रोसेस से आप मतलब ऊपर गया है वो धड़ाप से नीचे ही गया है, ठीक है। तो शॉर्टकट से आप लोगों को उठना नहीं है, आप लोग धीरे धीरे करके आप लोगों का लोन जो है चुका दीजिए। आप लोग इस तरीके की चीज़ें आप खरीद सकते हो, उसके बाद जो है टाइमली चुका दीजिए। उससे क्या देखेंगे कि आपका CIBIL जो है वो सही हो जाएगा दोस्तों। तो ये चीज़ जो है ये एक जेन्युइन टेक्निक है जो कि CIBIL वाले ने मुझे बताया, इसीलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ना कि कोई थर्ड पार्टी एजेंसी आप लोगों को मदद कर सकता है। दोस्तों I hope कि इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन मिला होगा। सही इन्फॉर्मेशन मिला है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना ना भूले। तब तक के लिए चलते टाटा बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।